हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ बहुत सुंदर cardigan design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। इसे मैंने अभी एक बार ही डाला है, लेकिन एक बार में भी ये उभर कर बहुत अच्छा देखिए ये design शो हो रहा है। यही design है, इसी design को बार बार हमने रिपीट करना है। इसे आप ladies, gents या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा लग रहा है। सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से इस तरह से बनकर आएगा। उल्टी तरफ से भी ये बिल्कुल सफाई से बनता है design. और नीचे आप बॉर्डर देख रहे हैं, अगर ये वाला बॉर्डर आप design देखना चाहते हो तो ये भी मेरे चैनल पर है, आप इसे भी देख सकते हैं। आज मैं इस design के बारे में बात करूंगी। तो इस design को बनाने के लिए हमें जो फंदे चाहिए वो फाइव के मल्टीपल से, ये पांच फंदे, पांच फंदे, पांच फंदे, पांच फंदे ऐसे करते हुए जाएंगे। लास्ट में दो फंदे आपके एक्स्ट्रा होने चाहिए तो ये design अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। यहाँ सिलाई में मैंने फंदे डाल लिए हैं, यहाँ पाँच पाँच के मल्टीपल से पंद्रह फंदे और दो फंदे एक्स्ट्रा, ये सेवनटीन फंदे, टोटल सेवनटीन फंदे मैंने डाले हैं सिलाई में। तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, ठीक है। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। अगला फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को भी सीधा बना देंगे। यहाँ पर बीच में हमने जाली डाल ली। अब ये वाला जो हमारा सीधा फंदा हमने बिना बुने ऐसे ही स्किप किया था ना, इन्हें ऐसे ऊपर से गिरा देंगे इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक ये पांच फंदों का design है, इन्हीं पांच फंदों को पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है हमने। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे, फिर एक सीधा फंदा बनाएंगे, जाली डालेंगे, फिर एक फंदा सीधा जिसे बिना बुने रखा था उसे ऊपर से गिरा दिया, एक फंदा उल्टा। अब इसी design को रिपीट करेंगे तो यहाँ पर एक फंदा उल्टा आएगा। ये बीच में हमारे दो दो फंदे उल्टे आते जाएंगे, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। अब एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा हमारा सीधा। अब इस फंदे को जिसे बिना बुने रखा था इसे ऐसे उठाएंगे, इन तीनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। ये सीधा फंदा, ये जाली, ये सीधा फंदा, इनके ऊपर से गिरा दिया, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, अब आपके दो फंदे यहाँ बीच में उल्टे आएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार लेंगे। ये एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये फंदा हमारा सीधा। अब इस बिना बुने हुए फंदे को ऐसे उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे। लास्ट में आपके पास दो फंदे बचेंगे, जिसमें से एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बनाएंगे।
आपने फर्स्ट रो सारी ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो हमने उल्टी तरफ से बनानी है, तो फर्स्ट फंदे को पहले उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ, ये तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। अब धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे सीधे, एक, दो। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे। अब जैसे हमें फंदे दिखाई दे रहे हैं उल्टी रो में, हर रो में आपने सेम टू सेम ऐसे ही फंदों को बनाते जाना है। फिर से ये तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा एक उल्टा। ऐसे करते हुए हमने सेकंड रो बनाकर पूरी कंप्लीट कर दी। अब थर्ड रो हमारी सीधी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को उतार देंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये तीन फंदे हमारे सीधे, एक, दो, तीन। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे। ये थर्ड रो हमने पूरी इसी तरह से बनाकर अपनी कंप्लीट करनी है। ये तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक सीधा। इस तरह से देखिए ये हमने थर्ड रो बनाकर कंप्लीट कर ली, सिर्फ फंदों पर हमने फंदे बना दिए हैं, ठीक है। अब उल्टी तरफ से ये हमारी फोर्थ रो है, इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, उल्टी तरफ से भी जो फंदे हमें जैसे दिखा रहे हैं सेम वैसे ही हमने बुनते जाना है। एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, सॉरी तीन फंदे उल्टे, ठीक है, ये तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, एक उल्टा। इस तरह से करते हुए हमने ये पूरी फोर्थ रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फाइव हमारी सीधी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा पहले हम उल्टा बना लेंगे। अब इन तीन फंदों पर हमने डिजाइन डालना है, तो धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा पहले हम सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पर हमने पहले जाली डाली थी ना, ये वाली, अब इस जाली में सिलाई को डालेंगे और यहाँ से एक ऐसे धागा लपेटते हुए हम जैसे फंदा बनाते हैं ना, उसी तरह से देखिए ये एक लूप बना लेंगे। फिर इस एक फंदे को सीधा बना देंगे। इस लूप को ना तो ज़्यादा हमने लूज रखना है ना ही टाइट रखना है। फिर से इसी देखिए होल में डाला, एक लूप बना लिया, फिर ये एक फंदा सीधा। अब इन्हीं तीन फंदों पर जो हमने डिजाइन डाला है इसे रिपीट करते जाना है। ये दो फंदे उल्टे तो हमारे सेम ऐसे ही चलते जाएंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए इस होल में ऐसे सिलाई को डालेंगे, यहाँ से ऐसे धागा लपेटते हुए एक लूप बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से। फिर ये एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब फिर से इसी होल में डालेंगे, ऐसे सिलाई पर धागा लपेटते हुए फिर से एक लूप बना लेंगे। अब ये वाला फंदा भी सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब फिर से हम ये वाले होल में ऐसे सिलाई को डालेंगे, धागा घुमाते हुए एक लूप बना लेंगे। अब एक फंदा ये सीधा बनाएंगे। अब फिर से इसी होल में ऐसे डालेंगे सिलाई को, फिर से एक लूप बना लेंगे इस तरह से, फिर एक फंदा सीधा। ऐसे ही करते हुए आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं सारे फंदों को आपने ऐसे ही बनाते जाना है। धागा अपनी तरफ करना है, लास्ट का फंदा ये एक उल्टा एक सीधा बनाते हुए ये फिफ्थ रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सिक्स्थ हमारी उल्टी तरफ से, ठीक है। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब ये लूप वाले फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, स्किप करेंगे ऐसे ही, फिर ये एक फंदा उल्टा, फिर से इस लूप वाले फंदे को ऐसे स्किप करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा, ठीक है। धागा दूसरी तरफ, बीच में ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। अब इस लूप वाले फंदे को हमने ऐसे ही स्किप कर लेना है, कर लिया स्किप, फिर एक फंदा उल्टा, फिर से इस फंदे को ऐसे ही स्किप करेंगे, इस एक फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब फिर से इस फंदे को ऐसे स्किप करेंगे, ये एक फंदा उल्टा, इसे स्किप करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा एक उल्टा। इस तरह से करते हुए हमने सिक्स रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सेवन हमारी सीधी तरफ से, ठीक है। इस फर्स्ट फंदे को पहले उतारा, धागा अपनी तरफ किया, ये एक फंदा हमने उल्टा बना लिया। अब धागा दूसरी तरफ, ये सीधा फंदा है, ये लूप वाला फंदा, इन दोनों को आगे से सिलाई इस तरह से डालते हुए दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद ये एक फंदा सीधा। अब ये वाली लूप है ना जो, इसे ऐसे उतारेंगे, इस तरह से ऐसे सीधा कर कर डाल लेंगे। फिर ये लूप और ये फंदा, इन दोनों में ऐसे सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। तो ये इस तरह से हमारा डिजाइन बन गया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये लूप और ये फंदे में आगे से सिलाई डालते हुए इन दोनों को दो का एक कर देंगे। एक फंदा ये सीधा बना लेंगे। अब इस लूप वाले फंदे को हमने इस लूप वाले फंदे को उतार कर इस तरह से ऐसे सीधा करते हुए सिलाई में डालना है। ये लूप हो गई, ये ये वाला फंदा हो गया, इन दोनों में सिलाई डालेंगे पीछे से दो का एक कर देंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, इस सीधा फंदा ये लूप वाला फंदा आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक, एक फंदा ये वाला सीधा, इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करेंगे इस लूप में और इसमें सिलाई डालेंगे पीछे से दो का एक, ये लास्ट का एक फंदा उल्टा और एक सीधा। ऐसे करते हुए हमने सेवन्थ रो बनाकर पूरी ये कंप्लीट कर ली है। देखिए सेवन्थ रो में ऐसा डिजाइन बना है। एट्थ रो सेम वैसे ही हमारी। इस फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा और एक उल्टा। फंदों पर फंदे बनाए उल्टी तरफ से हर बार हमने ऐसे ही करना है। बस इस लूप वाले फंदे को जब डिजाइन डालेंगे तो उन्हें ही उतारना है। तो सीधी तरफ से देखिए ये आठ सिलाइयों में हमारा इतना डिजाइन बनकर आएगा, बहुत सुंदर डिजाइन बनेगा। इसे आप जरूर ट्राई कीजिएगा। cardigan में, jacket में, जेंट्स के sweater में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, कैप वगैरह में, Socks में, किसमें भी आप डालना चाहो इसे डाल सकते हो। बहुत सुंदर लगता है बनकर। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day. तो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, सॉरी तीन फंदे उल्टे, ठीक है, ये तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, एक उल्टा। इस तरह से करते हुए हमने ये पूरी फोर्थ रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फाइव हमारी सीधी तरफ से इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक फंदा पहले हम उल्टा बना लेंगे। अब इन तीन फंदों पर हमने design डालना है तो धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा पहले हम सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पर हमने पहले जाली डाली थी ना, ये वाली, अब इस जाली में सिलाई को डालेंगे और यहाँ से एक ऐसे धागा लपेटते हुए हम जैसे फंदा बनाते हैं ना, उसी तरह से देखिए ये एक लूप बना लेंगे। फिर इस एक फंदे को सीधा बना देंगे। इस लूप को ना तो ज़्यादा हमने लूज रखना है ना ही टाइट रखना है। फिर से इसी देखिए होल में डाला, एक लूप बना लिया, फिर ये एक फंदा सीधा। अब इन्हीं तीन फंदों पर जो हमने डिजाइन डाला है इसे रिपीट करते जाना है। ये दो फंदे उल्टे तो हमारे सेम ऐसे ही चलते जाएंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए इस होल में ऐसे सिलाई को डालेंगे, यहाँ से ऐसे धागा लपेटते हुए एक लूप बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से। फिर ये एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब फिर से इसी होल में डालेंगे, ऐसे सिलाई पर धागा लपेटते हुए फिर से एक लूप बना लेंगे। अब ये वाला फंदा भी सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब फिर से हम ये वाले होल में ऐसे सिलाई को डालेंगे, धागा घुमाते हुए एक लूप बना लेंगे। अब एक फंदा ये सीधा बनाएंगे। अब फिर से इसी होल में ऐसे डालेंगे सिलाई को, फिर से एक लूप बना लेंगे इस तरह से, फिर एक फंदा सीधा। ऐसे ही करते हुए आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं सारे फंदों को आपने ऐसे ही बनाते जाना है। धागा अपनी तरफ करना है, लास्ट का फंदा ये एक उल्टा एक सीधा बनाते हुए ये फिफ्थ रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सिक्स्थ हमारी उल्टी तरफ से, ठीक है, इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब ये लूप वाले फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, स्किप करेंगे ऐसे ही, फिर ये एक फंदा उल्टा, फिर से इस लूप वाले फंदे को ऐसे स्किप करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा, ठीक है। धागा दूसरी तरफ, बीच में ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। अब इस लूप वाले फंदे को हमने ऐसे ही स्किप कर लेना है, कर लिया स्किप, फिर एक फंदा उल्टा, फिर से इस फंदे को ऐसे ही स्किप करेंगे, इस एक फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब फिर से इस फंदे को ऐसे स्किप करेंगे, ये एक फंदा उल्टा, इसे स्किप करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक सीधा एक उल्टा। इस तरह से करते हुए हमने सिक्स रो बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सेवन हमारी सीधी तरफ से, ठीक है, इस फर्स्ट फंदे को पहले उतारा, धागा अपनी तरफ किया, ये एक फंदा हमने उल्टा बना लिया। अब धागा दूसरी तरफ, ये सीधा फंदा है, ये लूप वाला फंदा, इन दोनों को आगे से सिलाई इस तरह से डालते हुए दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद ये एक फंदा सीधा। अब ये वाली लूप है ना जो, इसे ऐसे उतारेंगे, इस तरह से ऐसे सीधा कर कर डाल लेंगे। फिर ये लूप और ये फंदा, इन दोनों में ऐसे सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। तो ये इस तरह से हमारा डिजाइन बन गया। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये लूप और ये फंदे में आगे से सिलाई डालते हुए इन दोनों को दो का एक कर देंगे। एक फंदा ये सीधा बना लेंगे। अब इस लूप वाले फंदे को हमने इस लूप वाले फंदे को उतार कर इस तरह से ऐसे सीधा करते हुए सिलाई में डालना है। ये लूप हो गई, ये, ये वाला फंदा हो गया, इन दोनों में सिलाई डालेंगे पीछे से दो का एक कर देंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, इस सीधा फंदा ये लूप वाला फंदा आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक, एक फंदा ये वाला सीधा, इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करेंगे इस लूप में और इसमें सिलाई डालेंगे पीछे से दो का एक, ये लास्ट का एक फंदा उल्टा और एक सीधा। ऐसे करते हुए हमने सेवन्थ रो बनाकर पूरी ये कंप्लीट कर ली है। देखिए सेवन्थ रो में ऐसा डिजाइन बना है। एट्थ रो सेम वैसे ही हमारी। इस फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा और एक उल्टा। फंदों पर फंदे बनाए उल्टी तरफ से हर बार हमने ऐसे ही करना है। बस इस लूप वाले फंदे को जब डिजाइन डालेंगे तो उन्हें ही उतारना है। तो सीधी तरफ से देखिए ये आठ सिलाइयों में हमारा इतना डिजाइन बनकर आएगा, बहुत सुंदर डिजाइन बनेगा। इसे आप जरूर ट्राई कीजिएगा। cardigan में, jacket में, जेंट्स के sweater में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, कैप वगैरह में, Socks में, किसमें भी आप डालना चाहो इसे डाल सकते हो। बहुत सुंदर लगता है बनकर। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.